बहुत सारी बधाई मिल रही है।
Oh my goodness, चलो भाई छोड़ो छोड़ो छोड़ो।
इस सत्र के बाद हमारे माननीय वित्त मंत्री जी उस तरफ चले जाते हैं बड़े घर में, तो आज जो मैं कहने जा रहा हूं उसके मेरे खिलाफ वो अपने मन में नहीं रखते।
He is asking about your name for presidency. Do you? Your name is circulating.
No, no, those are speculative.
That
Pranab Mukherjee 3 साल तक नॉर्थ ब्लॉक के वित्त मंत्रालय में बैठे रहे और अब कांग्रेस ने उन्हें इस राष्ट्रपति भवन में बैठाने का फैसला लिया।
मुझे लगता है कि he can be very good presidential candidate, मतलब इससे अच्छा और कैंडिडेट है ही नहीं, क्योंकि प्रणब बाबू का जो राजनीति है वो उनके बहुत सालों का एक हिस्ट्री है और Pranab Babu is man of consensus है। मतलब देखिए, जब पार्लियामेंट में इतना दिलचस्पी रखते हैं क्योंकि वो टेक्स्ट बुक मैन है और कानून का जो किताबें हैं उसमें डूबे रहते हैं।
राष्ट्रपति बनने की अपनी चाहत के बारे में pranab mukherjee ने कभी खुलकर तो नहीं कहा, लेकिन कांग्रेस के नेताओं को इस तरफ इशारा जरूर कर दिया था।
मुझे सुबह पैदल चलना अच्छा लगता है। अकेले अपने ख्यालों में मैं अपने 90 मीटर के बगीचे में रोज 40 राउंड लगाता हूं, जो करीब 3.5 किलोमीटर है। राष्ट्रपति भवन में बड़े बगीचे हैं, वहां किसी को 40 राउंड नहीं लगाने होंगे।
आखिरकार कांग्रेस pranab mukherjee की इस ख्वाहिश को पूरा करने के लिए तैयार हो ही गई।
कॉम्प्लेक्स सवालों को समझते हैं, पूरे देश की हिस्ट्री की जानकारी है, मेमोरी बहुत अच्छी है उनकी, और एक अनुभवी लीडर होने के नाते उनकी इज्जत की जाती है। अगर pranab mukherjee कुछ पहल करते हैं तो उनकी सुनी जाएगी किसी भी पार्टी लीडर द्वारा।
कांग्रेस के लिए प्रणब बाबू को राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार बनाने का फैसला करना कोई आसान काम नहीं था, क्योंकि केंद्र की यूपीए सरकार में डॉक्टर मनमोहन सिंह जो कि प्रधानमंत्री हैं, उनके बाद pranab mukherjee की हैसियत नंबर 2 की थी।
नहीं, हमें कभी आसान नहीं होगा प्रणब दा को छोड़ना, क्योंकि Pranab Da is such a valuable person for us in the party. उनके कंट्रीब्यूशन को हम तो we can't even measure. हाँ, उनके लिए ऐसा लगेगा कि it's not fair, but I think Pranab Da still got such an active mind.
Pranab Mukherjee UPA सरकार के सबसे बड़े संकट मोचक माने जाते हैं। जब जब मनमोहन सिंह की सरकार किसी मुश्किल में, किसी मुसीबत में घिरी है, तब तक pranab mukherjee सामने आए हैं और उन्होंने समस्या का समाधान निकाला भी है। लेकिन अपनी आखिरी संसदीय पारी खेल रहे pranab mukherjee के प्रति कांग्रेस का भी एक फर्ज था जो उसने पूरा कर दिया।
प्रणब बाबू को जो इम्पोर्टेंस दिया गया है उसमें लगता है कि प्रधानमंत्री ना होने का, ना करने का जो आप कह रहे हैं जो डिसीजन, उसमें करेक्शन कांग्रेस भी कर ली।
pranab mukherjee 50 साल से राष्ट्रीय राजनीति में हैं और उसमें से तकरीबन 40 साल उन्होंने संसदीय राजनीति की है और संविधान की भी उन्हें गहरी समझ है। ऐसे में कांग्रेस के लिए राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार के रूप में pranab mukherjee से बेहतर कोई उम्मीदवार हो भी नहीं सकता था।
हमारे देश में राष्ट्रपति होने के लिए सबसे अच्छा है क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशनल माइंड का जो एक फ्रेमवर्क होती है, टेक्स्ट बुक मैन का, हाँ, और पॉलिटिकल कॉन्सेंसस, मतलब जो पार्टी पॉलिटिक्स है उसके ऊपर रहना और एक कॉन्सेंसस पॉलिटिक्स, क्योंकि तो जब कोalition संस्कृति आ गया है उस समय प्रेसिडेंट अगर कॉन्सेंसस मैन नहीं होगा, आज लेफ्ट पार्टीज भी उनको सपोर्ट करते हैं, बीजेपी भी प्रणब बाबू के खिलाफ नहीं है। प्रणब बाबू लेफ्ट से लेके बीजेपी और कांग्रेस से लेके मुलायम सिंह यादव, लालू प्रसाद यादव, सबके साथ जो एक अच्छा रिश्ता है, तो मुझे लगता है कि ये प्रणब बाबू के लिए अच्छा सिर्फ नहीं है, देश के लिए भी अच्छा है।
pranab mukherjee ये कह चुके हैं कि यह उनकी आखिरी संसदीय पारी है। ऐसे में कांग्रेस के पास भी ये आखिरी मौका था उनको देश के सर्वोच्च संवैधानिक पद पर बैठाने का, और pranab mukherjee के पास भी ये आखिरी मौका था देश के शिखर कुर्सी पर बैठने का।
ब्रेन है, एक कंप्यूटराइज्ड ब्रेन है। कैबिनेट मीटिंग में हर चीज़, मतलब 1965 में क्या हुआ था वो भी बोल देते हैं। तो इसीलिए प्रणब बाबू को कैसे प्रेसिडेंट बनाएंगे, क्योंकि वो अभी 2014 का चुनाव आ रहा है और वो स्ट्रैटेजी खुद वो बनाते हैं चुनाव का। अगर आप प्रेसिडेंट बन के तो आप एआईसीसी ऑफिस नहीं जा सकते हैं, वो आप थिंक टैंक के मीटिंग में नहीं रह सकते हैं, तो आप कैसे करेंगे 2014 के चुनाव?
Nobody is trusted in Indian politics more than Pranab Mukherjee. And he is, in my view, the He is, of course, the keystone of the present government, but even more so, I believe that he is the keystone today of governance in India. Any problem, Pranab Mukherjee. And he is, I am sure, one of the best prime ministers which we are yet to have.
राष्ट्रपति के संभावित उम्मीदवारों में Pranab Mukherjee का नाम इससे पहले कभी नहीं जुड़ा था, लेकिन प्रधानमंत्री पद के दावेदार के रूप में उनका नाम की चर्चा पहले भी कई बार हुई है।
कि वो प्रधानमंत्री नहीं बन पाए, ये दूसरा उनको एक रिग्रेट हो सकता है। लेकिन ज़िंदगी में सबको सब कुछ नहीं मिलता है, तो उनको काफ़ी कुछ मिल गया है। एक लास्ट चीज़ नहीं मिली उनको, वो he was, जिसको बोलते हैं he is the best prime minister India never had. तो नहीं बने तो नहीं बने, लेकिन प्रधानमंत्री कितने लोग बन सकते हैं।
1984 में इंदिरा गांधी देश की प्रधानमंत्री थी और Pranab Mukherjee उनके मंत्रिमंडल में दूसरे सबसे ताकतवर मंत्री थे। 1984 में इंदिरा गांधी की हत्या हो गई। उसके बाद सियासी गलियारों में ये चर्चा होने लगी कि Pranab Mukherjee उस वक्त देश के प्रधानमंत्री बनना चाहते थे।
देखिए, इंदिरा गांधी के बाद प्रधानमंत्री बनने के लिए जो प्रणब बाबू ने बोले थे उसको लेके बहुत कंट्रोवर्सी हुआ था और उस समय बरकत गनी खान चौधरी ने बोल दिए थे कि Pranab Babu wanted to become prime minister.
उस समय ये प्लेन में आए थे राजीव गांधी के साथ बंगाल से दिल्ली, और कहा जाता है कि उन्होंने मंशा जाहिर की थी कि प्रधानमंत्री उनको बनाना चाहिए क्योंकि वो नंबर 2 थे। हालांकि उनके जो करीब लोग हैं वो उस समय भी उन्होंने कहा था कि Pranab Mukherjee ने सिर्फ एक कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशन को साफ किया था कि वैकेंसी प्राइम मिनिस्टर की नहीं रह सकती है, तुरंत प्राइम मिनिस्टर बनना चाहिए और पॉलिटिकल डिसीजन वो बाद में लिया जा सकता है।
1991 और 2004 में कांग्रेस की अगुवाई में सरकार बनी। Pranab Mukherjee के पास प्रधानमंत्री बनने के दो दो सुनहरे मौके थे, लेकिन परिस्थितियां उनके हक में नहीं थी।
केंद्र में 8 साल सत्ता से बाहर रहने के बाद 2004 में कांग्रेस की अगुवाई में केंद्र सरकार बनी। सोनिया गांधी ने प्रधानमंत्री के पद को ठुकरा दिया और मनमोहन सिंह को देश का प्रधानमंत्री बनाया।
मनमोहन सिंह को 110% ट्रस्ट है, Pranab Mukherjee पे शायद 90% ट्रस्ट है।
और उनको चाहिए 110% वाला आदमी।
क्योंकि प्रणब बाबू येस मैन नहीं है। प्रणब बाबू को मतलब आप रबर स्टैम्प प्रेसिडेंट भी नहीं बन सकते हैं, रबर स्टैम्प प्राइम मिनिस्टर भी नहीं बन सकते हैं। तो इसीलिए प्रणब बाबू के बारे में एडजेक्टिव मीडिया में भी क्या छपता है, ओल्ड गार्ड, लॉयलिस्ट नहीं लिखता है।
दिलचस्प बात यह है कि Pranab Mukherjee की कलम से ही डॉक्टर मनमोहन सिंह की नियुक्ति हुई। वित्त मंत्री थे Pranab Mukherjee और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के गवर्नर मनमोहन सिंह। 2004 में जब मनमोहन सिंह प्रधानमंत्री बने, उनकी मंत्रिमंडल में Pranab Mukherjee रक्षा मंत्री बनाए गए।
किसी भी व्यक्ति के लिए अपने जूनियर के अंडर काम करना बहुत ही मुश्किल होता है, खासकर राजनेताओं के लिए, और ख़ासकर Pranab Mukherjee के लिए बहुत मुश्किल हुआ होगा 2004 में डॉक्टर मनमोहन सिंह के अंडर काम करना। और ये उस समय कहा जाता था कि प्राइवेट में डॉक्टर मनमोहन सिंह Pranab Mukherjee को सर करके ही एड्रेस करते थे।